नमस्कार मैं डॉक्टर मनोज मितल जगदंबाव बीकेर करनाल से 125 वर्ष तक अगर आपको निरोगी रहना है बिना किसी दवाई के बिना किसी ओपरेशन के तो यह खाने की ठाली है जो आपको 700 वर्ष तक निरोगी रखेगी और कौन-कौन से भोजन से क्योंकि यह हमारे आपको बताऊंगा यह देखिए डिफरेंट भोजन जो इस बिमारी के लिए जिम्मेदार है और कौन सा 99% परसेंट बिमारियां गलत खान पान गलत रहें से होती है कौन से बोजन से कौन से बिमारी में आपको बताऊंगा को आपको निरोगी रखेगा तो वह भी मैं एक ब निरोगी रखेगा में राजसी बोजन है जो अनेक बीमारियों का कारण है और तामसी बोजन यह है जो अनेक असाद माहमारीयों का भी कारण है तो अब मैं आपको बताता हूं कि जो राजसी बोजन है राजसी बोजन हमारे मन को ज्यादा हाइपरेक्टिव बनाता है चंच बीटे जो आप बैक्ति हाट्यों को कि अपयोग करेंगे अगर मैदे के अपयोग केश से था रियून ए तो अपयोग करेंगे थान को च्णि के इन थे lems और यूज्श करना इसके बेड़ों को शाब करें नमक बदले में मि्स्याटे का जो मैं भी आपको बाउंगा मिसाटे का उप्योग करेंगे, यह भी मैं आपको बताऊँगा, और जितना अगर हम तली भूनी चीज़ी के उप्योग करेंगे, तली चीज़ी औख ज्यादा ओईलीशियों का, तो हर्दे रहों के चांसे रहेंगे, इसी तरह से अगर हम ज्यादा heavy proteins लेंगे, ज्यादा जिन में process heavy proteins हैं, तो उसे पत्री के शकायत के, या गाउट बगरा के चांसे पढ़ेंगे, और ज्यादा milk products का उपयोग, ज्यादा घी का ज्यादा दूद का उपयोग करना ज्यादा दूद के उपयोग से फिर फैटी लिवर के पीसीओडी के ज्यादा दमे हो रहके भी चांस हो जाएंगे यह पकि बात है तो इसको जरूर देखने क्योंकि अपने हमें अंदर जहांकना पड़ता है यह पीजिया को आट की इसी तरह से जो तांसी भूजन है जो डेड़ फूड है इस अनेग मावमारियों का और कैंसर का कारण है जैसे बीड़ी है सिगरेट है शराब है प्याज है ज्यादा लेसुन है ज्यादा वह जाधा लेसुन है फिर यह गुठका पानमसाला नौविज क यह सब बिमारी कारण है क्योंकि हमारी अलग जो भावनाएं हैं वो हमारी भोजन से पैदा होती हैं देखिए मैं आपको बताता हूं हमारे खोले राजमा पनीर मत्र भोज ज़्यादा है प्रोटीन से लेंगे तो हमारा वात प्रकुपित हो जाएगा कामी प्रवर्थी बन जाएगा हमारी फिर कमर में धर्द्वगरा हो जाएगा अगर हम ज्यादा पित-वर्दक बोजन लेंगे चट-पटी मिर्च मसाले की खटी-inkपी तली चेंगे तो हमारा अगर ऐसा भोजन लेंगे तो थायरेड की दिक्कत हो सकती है ज्यादा तरशना से जलोदरी आसाइटिस ज्यादा दम से पैरलेसिस अविवेक से फीवर और ज्यादा मैदे वाली चियों से और मन की अशांती वाली भावनाय रखने से आर्थ्राइटिस जोड़ों की बि अभिति वर्दक ज्यादा भोजन से मैनिया रहेंगे और ज्यादा कफ वर्दक भोजन से ज्यादा डिप्रेशन के हमारे चांस रहेंगे इसलिए पोजन जितना संथरीड हो अच्छा यह अब आपको बताता हूं कोंसा पोज़न आपको निरोगी रखेगा विर्कूल आप पासषाशी नाश्टे में अगर नाश्टे में पत्तों का जूस ले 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 तो पत्तों को दिल्स बड़ा एक हम रात इस्सकू हमने का समय बी IST सबस्द्व हो श्बाइब वद्ही ह contradictory ये जो यह सात्य बोजन है जो मैं आपको दिखाने वाला हूं इसे कहते हैं लाइफ फूड लाइफ फूर या वाइटल फूर यह जो सात्य बोजन है यह ताजा भी होता है फ्रेश होता है और स्ट्रीम्ड घॉक्ष काने का यूजना करें माइक्रोवेळ का फ़ीज में रखाना अग एक तो हमें सात्वी भोजन हमें उर्जावान रखेगा इस फूर्तिवान रखेगा हम हमेशा खुछ रहेंगे और दूसरा डीटोक्स करेंगा हमारी बोड़ी को सात्वी भोजन जो मैं थाली दिखाने वाला हम आपको फिर मानसिक शांती देगा हमें निरोगी रखेगा सब्सक्राइब करें यह बचाएंगे जोड़ों की बिमारी यह बचाएंगे गैस से कब्ज से जो मिस्टा खाना खाना खाएंगे ड्राइफूर्ट भी ले सकते हैं इनका उप्यों कर लें और मोसम के अनुसार अपनी महनत के अनुसार हम दूद ले से यह देखिए जो जो कच्छे मुफली भी होके भी ले सकते हैं यह भी हमें निरोगी रखेंगे ऐसे ही दूद भी जो दूद की बनीची है जितना हमारा फिजिकल एक्टिव से आप से लेंगे अब मैं आपको दिखाता हूं भोजन की थाली एक तो भोजन की वराइटी है कि हम क्या खाएं एक हम जोकी तोरी टिंडा पालक मेति बतौवा किसान घर पे उगाते है और बनाते हैं यहहां प्रोसेसिंग वाला खाना लेंगे जो मशीनों में रखावा खाना मशीनों अस बन गया है वह हमारे सब्सक्राइब करने हैं ये देखे ये सबजी हो गई ये दाल हो गी मैं हम बोग दीजितed month अगर जयादा जली व्हहती है विह उसे भी नंगर जैसे चपाती खाता हूं यह कि भाइफ न की लिए उपनालि AB बाधी एक हमन बना लिया जैसे यह दनीए के चत्नी बना लिए यह दनीय के चटनी है यह देखिए धनीय की पुदिनेगी मरबा की चटनी और यह सबजी है तो ऐसे करके अगर थोड़ा सा मीठा ले लिया थोड़ा सा नमकीन च्टपटी चीज़ ले लिए जिसे की पेट भर के हम खाना खाएं और हम निरोगी रहेंगे बाकि यह चोटा सा स्मार्ट सेशन है यह मैं चाहता हूं कि आप सब लोगों को इस सेशन को करें और यह जो मेरा भी प्लेटफॉर्म है आप इस पर विजिट करें ऐसे अनेक वीडियो मिलेंगे आपको जिससे की पता लेगा आपको कि हमें डियापटीस क्यों होती है डियाप करें और यह मेरा फोनमर भी